कोरोना काल से बंद हुई ट्रेनों का आवागमन सरकार द्वारा शुरू किया गया है। भांडक रेलवे स्टेशन पर आज तक किसी भी ट्रेन का स्टॉपेज नहीं दिया गया है। भांडक ऐतिहासिक नगरी के नाम से विख्यात है। यहाँ पर बाहर गांव से आने वाले पर्यटकों को हमेशा जमावड़ा लगा रहता है। भांडक शहर रेलवे स्टेशन पर किसी भी गाड़ी का स्टॉपेज न होने से आने वाले पर्यटकों को और शहर से बाहर जाने वाले ग्रामवासियों को बहुत बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। शहर की जनता इसी बात से परेशान है कि सरकार द्वारा कोरोना काल में गाड़ियां बंद कर दी थी तो वही ठीक था, लेकिन जब से गाड़ियां फिर से शुरू की गई तो कम से कम जो गाड़ियां कोरोना काल के पहले भांडक रेलवे स्टेशन पर रुका करती थी उनका स्टॉपेज उनका स्टॉपेज तो वैसे के वैसे ही देना था, लेकिन रेलवे विभाग का इस और कुछ भी ध्यान नहीं। भद्रावती शहर की जनता को यदि कोई भी गाड़ी पकड़ना है तो वरोरा, चंद्रपुर, बल्लारशाह, नहीं तो फिर वर्धा जाना पड़ता है। अब कोरोना से खस्ता हुई आर्थिक हालत पर यह आम जनता की जेब पर अतिरिक्त भार पड़ रहा है, उसे रेलवे विभाग को कोई लेना देना नहीं है। आम जनता द्वारा चुनकर दिए गए लोक प्रतिनिधि भी इस बात की तरफ ध्यान देना उचित नहीं समझ रहे। भद्रावती शहर में जैन समाज का बहुत बड़ा तीर्थ स्थान है। बीजासन बुद्धलेनी के नाम से प्रसिद्ध बुद्धलेनी विदर्भ के अष्टविनायक में से वरद विनायक गणेश मंदिर यहाँ पर है। गोंड राजा द्वारा स्थापित किला भी भद्रावती में है। ऐतिहासिक और पुरातन मूर्तियों से भद्रावती शहर में भरा हुआ है। इन सभी चीजों को देखने के लिए बारगांव से कई पर्यटक भद्रावती शहर में आते हैं, लेकिन लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी शहर में किसी भी ट्रेन का स्टॉप नहीं देना यह एक आश्चर्य की बात रखती है। ट्रेनों के स्टॉपेज में दक्षिण निजामुद्दीन एक्सप्रेस, एर्नाकुलम एक्सप्रेस, जनता एक्सप्रेस ऐसे कई तरह की गाड़ियां भद्रावती शहर में पहले रुका करती थी, लेकिन इन पुरानी गाड़ियों को भी स्टॉप देना रेलवे विभाग ने उचित नहीं समझा। हाल ही में 5 जुलाई से बल्लारशाह में मुंबई जाने हेतु नई ट्रेन की शुरुआत होने जा रही है, लेकिन इस ट्रेन का भी भांडक रेलवे स्टेशन पर स्टॉप नहीं दिया गया है। लोक प्रतिनिधि की इस उदासीनता को देखते हुए भद्रावती की शहर की जनता नाराज होती दिखाई दे रही है। संबंधित विभाग द्वारा इस ओर ध्यान देकर भद्रावती शहर की जनता की इस समस्या का निराकरण लोक प्रतिनिधि द्वारा जल्द से जल्द करने की मांग भी की गई है।